Hello guys, you are very warm welcome to our channel Love Story Teller. और आज मैं आपके साथ Strange Incidents का नेक्स्ट पार्ट लेके आई हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूँ गाइस, मैंने एक पार्ट ऑलरेडी शेयर कर लिया है, पहले उसे सुन लीजिए वरना आपको ये पार्ट समझ नहीं आएगा। तो चलिए आज के पार्ट को हम शुरू करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि बड़ी सी ऑकवर्ड सी सिचुएशन लवांगची और Wei wuxian के बीच उनकी फर्स्ट मीटिंग में हो गई थी। तो यहाँ पर लवांगची जो है Wei wuxian को देख रहा था, जो कि उसे घूर के देख रहा था, और यहाँ पर लवांगची को देख के बहुत ज़्यादा अनॉय फील कर रहा था। लवांगची भी आँख से आँख नहीं मिला पाता Wei wuxian की। Wei wuxian यहाँ पर रिएक्ट नहीं करता, लेकिन उसे ऐसा लग रहा था ये जो बॉय है ना ये बहुत ज़्यादा पॉवर्ट किस्म का है और यहाँ पर उसमें इतना गट्स है कि वो प्रैंक कर सके इतने बड़े सीईओ पे। उसके कलीग की भी इतनी कभी हिम्मत नहीं हुई या एम्प्लॉयज़ की कि वो उसके सामने कोई ज़ुबान उठा सके, और इस बंदे ने इतनी बड़ी हरकत कर दी। Wei wuxian सोचता है ये ये जो लड़का है ना ये बहुत ही फिल्ती है, ये शेमलेस है। वो नोटिस करता है कि यहाँ पर सारे लोगों ने कैजुअल ड्रेस पहनी हुई थी, लेकिन ये जो लड़का है जानबूझकर जो है वो सबने सॉरी फॉर्मल ड्रेस पहनी हुई थी और इस लड़के ने जानबूझकर कैजुअल ड्रेस पहनी हुई थी, जबकि ये लोग एक, एक कंपनी के ऑफिशियल लंच पे आए हैं। शायद ये बंदा उसकी अटेंशन पाने के लिए ये सब कर रहा हो, और तभी उसने सडन किस भी कर दी। ये सिली बॉय है सच में, इस बंदे को शर्म नहीं आती। ये सारी चीज़ें इसके मन में चल रही थी। तभी मिस्टर जियांग यहाँ पर क्विकली हैंडल करते हैं सिचुएशन को और वो सिंपल स्माइल के साथ कहते हैं it's okay, तुम स्लिप हो गए, ये जस्ट एक एक्सीडेंट है, क्या तुम ठीक हो? लवांगची कहता है हम्म मैं ठीक हूँ। Wei wuxian यहाँ घूर कर देखने लगता है जंगचा की तरफ। जंगचा कहता है प्लीज़ जाकर अपनी सीट लीजिए। लवांगची आराम से Wei wuxian से राइट हैंड साइड पे थर्ड पे बैठ जाता है और इस इंसिडेंट के बाद लवांगची की एक शब्द बोलने की भी बिल्कुल हिम्मत नहीं होती। <laughs> उसके पास तो शर्म से गाल लाल हो रहे थे और उसके पास इतनी हिम्मत नहीं थी कि वह आंख उठाकर Wei wuxian को देख सके। Wei wuxian जो अपनी सीट पे बैठा हुआ था, यहाँ पर वेटर आते हैं और वो सारे के सारे बहुत सारी डिलीशियस डिशेस को वहाँ सर्व करते हैं, जिनको देखकर ही लोगों के मुंह में पानी आ रहा था। वहाँ पर प्लेंटी ऑफ डिशेस थी जिसमें उन्होंने बहुत सारी चीज़ें रखी हुई थी, जिसमें से उन्होंने चाइनीज़ डिशेस रखी हुई थी जिसमें स्टिकर था, ट्रेडिशनल क्रैब, रंगून थे, चिकन विंग्स थे, वेज स्प्रिंग रोल्स थे, एशियन लेटस रैप था और उन्होंने फ्राइड श्रिम्प भी रखे हुए थे और steam pork bun, baked egg rolls, fried shrimp, lotus leaf wrap, soup with tofu and baked chicken wonton थे। इतनी सारी डिशेस वहाँ रखी हुई थी, इनमें से ना जाने कितनी डिशेस तो लवांगची ने खाई भी नहीं थी, उसने कभी टेस्ट भी नहीं की थी क्योंकि उनके पास इतने पैसे ही नहीं होते थे। वो सारा लंच बहुत ही अच्छा था। सारे के सारे एक टोस्ट रेज करते हैं रेड वाइन के साथ, ग्लास में भरकर हवा में लेते हैं और सेलिब्रेट करते हैं अपनी विक्ट्री को।
यहाँ पर डेजर्ट टाइम होता है और डेजर्ट में भी लवांगची बेचारा उसको इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी विभूषण की वजह से कि वो मुंडी उठाकर भी देख सकें। यहाँ पर सारे के सारे थोड़ी देर बाद एकदम नॉर्मल फील कर रहे थे। इवन वो लोग रिफ्यूज़ कर रहे थे कि वो एक दूसरे के चेहरे पर देखें और लवांगची तो बेचारा कुछ नहीं बोलता, चुपचाप वहाँ ऑकवर्ड होके बैठा रहता है। जब लवांग जी वापस अपने घर में आता है, वो बहुत ही ज़्यादा सैड था कि आज उसके साथ एक इतना बड़ा सा हादसा हो गया। उसने कभी नहीं सोचा था कि वो कहीं किसी के साथ किसी के यहाँ खाने पे जाएगा और उसके लिप्स एक इंसान से टकरा जाएंगे। लैन कहते हैं, क्या हुआ? लवांगची कहता है। लैन कहते हैं, तुम इतनी जल्दी वापस आ गए, तुम्हारा डे कैसा था, क्या तुमने एंजॉय किया? लवांगची कहता है, काका बहुत एम्बैरेसिंग था। लैन कहते हैं, क्यों? तभी लवांगची कहते हैं, एक्चुअली मेरा ना पैर मुड़ गया था और मैं गलती से सीईओ जो कि वे ग्रुप के थे उनके ऊपर गिर गया और हम दोनों के लिप्स टच हो गए। लैन कहता है, क्या कहा तुमने, तुम्हारा मतलब क्या है, सडन किस हो गई? <laughs> तुम तुमने अपनी और किसी और की फर्स्ट किस चुरा ली? ओ my God, छोटे भाई तुम्हें क्या होगा? लवांगची कहता है, प्लीज़ मेरा फन मनाना बंद कीजिए। लैन कहते हैं, तुम तुम स्विफ्ट मूव कंपटीशन के सेकेंड राउंड के लिए क्या सोच रहे हो, तुम्हें उसमें फोकस करना चाहिए लवांगची। लवांगची कहता है, श्योर, लेकिन मुझे भूख लग रही है। लैन कहते हैं, मैंने तुम्हारे लिए स्पाइसी कॉन्गी और वो भी बॉक्स स्टीक भी बनाई है और वेजिटेबल सैलड भी रखा है, हनी ग्रीन गार्लिक ड्रेसिंग भी रखी है, चलो आ जाओ अपनी सीट लो और खाना खा लो। लवांगची कहता है, इसकी खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है, बहुत फ्रेशिंग है। लैन कहते हैं, तुमने वहाँ कुछ नहीं खाया? लवांगची कहता है, हिम्मत ही नहीं हुई उस इंसिडेंट के बाद। <laughs> यहाँ पर लवांगची बड़े प्यार से कहता है, हम्म thank you. लैन कहते हैं, वेलकम माय ब्रदर, और वो आराम से अपना खाना खाते हैं। अगली मॉर्निंग होती है, न्यू एनर्जी थी। लवांगची रेडी हो रहा था अपने कॉलेज के लिए। आज उसे बहुत सारी चीज़ें सबमिट करनी थी, स्पेशली उसका हिस्ट्री का असाइनमेंट। यहाँ पर उनके यूनिट मार्क्स जो थे, यानी कि जो उनके पर मंथ बेस्ड एग्ज़ाम के मार्क्स मार्क्स होते हैं, वो टीचर के द्वारा डिस्क्लोज होते हैं और वो उसी असाइनमेंट के आधार पर लगने थे। लवांगची यहाँ पर पैक करता है अपने बैग को, लेकिन उसे वो असाइनमेंट नहीं मिल रहा था जो उसे चाहिए था। वो मन में सोचता है कि उसका असाइनमेंट कहाँ गया। वो अपने बैग में अच्छे से ढूंढने लगता है, वो सारी जगह देखने लगता है। तब लवांगची को याद आता है कि उसका असाइनमेंट तो वे ग्रुप में रह गया। वो यहाँ से भागता है वे ग्रुप के लिए और वो भागते भागते वे ग्रुप के लिए बस लेता है।
लवांगजी एग्जिट करता है बस से और वो आराम से वे ग्रुप की तरफ जाने लगता है। यहाँ पर वो इतनी जल्दी में था कि वो रिसेप्शन पे फटाफट से रिपोर्ट करता है कि उसकी येस्टरडे विज़िट हुई थी और वो अपना असाइनमेंट लेने के लिए निकल पड़ता है। वो वहाँ पर बता देता है कि वो किस यूनिवर्सिटी से आया है और अपनी फर्दर डिटेल लेकर एक जनरेट कराता है आईडी कार्ड, जो कि उसे आगे के प्रोसीजर के लिए हेल्प करता। लवांगजी यहाँ से लिफ्ट के एरिया में भागता हुआ जाता है और यहाँ पर वो ऊपर जाने की डायरेक्शन के लिए एक बटन प्रेस करता है। लिफ्ट का डोर ओपन होता है। लवांगजी फटाफट से भागकर उसमें जाता है और वो फिर से स्लिप हो जाता है। तब कोई उसे उसकी वेस्ट से पकड़ लेता है। वो कोई और नहीं बल्कि Wei wuxian था जिसने लवांगजी को अपनी बाहों में पकड़ा हुआ था। लवांगजी एकदम से स्ट्रेट फेस लेकर एकदम से बोलता है, थैंक यू सो मच. यहाँ पर लवांगजी जैसे ये बोलता है तो Wei wuxian कहता है एकदम से, तुम, तुम यहाँ क्या कर रहे हो आज? लवांगजी कहता है, एक्चुअली कल मैं अपना इम्पोर्टेंट असाइनमेंट यहाँ भूल गया था, मैं वही वापस लेने आया हूँ। तभी एकदम से लिफ्ट स्टॉप हो जाती है और एक बैंग की आवाज़ आती है। लवांगजी और Wei wuxian एकदम से ज़मीन पे गिर जाते हैं धम करके। ये टाइम Wei wuxian जो था वो गलती से लवांगजी के ऊपर गिर गया था। वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे, लेकिन तभी एकदम से एक फिर से लिफ्ट जो है बुरी तरह से हिल जाती है। Wei wuxian यहाँ पर लवांगजी को अपनी चेस्ट की तरफ पुश कर देते हैं और लवांगजी ने वहाँ पर उन्हें बहुत टाइटली हग कर लिया था और कहता है, डोंट मूव. लवांगजी ने Wei wuxian को टाइटली पकड़ा हुआ था जो कि उसके ऊपर की साइड थे और Wei wuxian यहाँ पर रिलैक्स होते हैं और कहते हैं, रिलैक्स हो जाओ, कुछ नहीं होगा तुम्हें। लवांगजी कहता है, मुझे डर लग रहा है, प्लीज़ मुझे हग करे रखो थोड़ी देर के लिए, प्लीज़ गगो। Wei wuxian यहाँ पर कहता है ओके, और धीरे धीरे उसके सिर को सहलाने लगता है। लवांगजी यहाँ पर अपना चेहरा Wei wuxian की चेस्ट में बरी कर लेता है। उसे इतना वार्मथ फील होता है ना, क्योंकि वो बचपन से अनाथ था। उसने बचपन से कभी ये वार्मथ फील नहीं किया, लेकिन Wei wuxian को तो यहाँ कुछ और ही लग रहा था। वो यहाँ लवांगजी की बॉडी की फ्रेगरेंस को स्मेल करता है और यहाँ पर उसके बहुत सारे डिज़ायर जाग जाते हैं। ऑब्वियसली वो एक अमीर था, स्पॉइल्ड था। यहाँ पर उसकी लोअर बॉडी में भी हलचल होने लगती है क्योंकि लवांगजी और वो एक दूसरे से सने हुए थे। वो खुद को लवांगजी से दूर करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी ये लिटिल ब्रैट उसे और तेज पकड़ ले। Wei wuxian मन में सोचता है कि ये इंसान कितना इनोसेंट दिखता है, लेकिन बार बार ये विंग को उसके लिए प्यार, मतलब उसके लिए अट्रैक्ट कर रहा है। इसने कल मुझे किस की, आज मुझे इस तरह से पकड़े हुए है और मैं इसकी बॉडी के ऊपर हूँ। इसने मुझे टाइटली हग किया हुआ है। Wei wuxian मन में सोचता है, गुड ट्रिक है बॉय, अगर तुम मेरे साथ फ़न करना चाहते हो तो याद रखना, I am the master of this trick.
अगर तुम फ्लर्ट करोगे तो मुझे फ्लर्ट में मास्टर कहा जाता है, और अगर तुम इस तरह से चाहते हो तो डोंट वरी, अगर तुम फ्लर्टिंग चाहते हो, फ़न चाहते हो तो मैं तुम्हें वो पूरा फ़न दूंगा। क्योंकि जो सीईओ वे थे वो और भी ज़्यादा पावर थे और उन्हें किसी भी चीज़ से कोई डर नहीं लगता था। Wei wuxian जो कि लिटरली लवांगची यहाँ पर स्टन रहता है थोड़ी और सेकंड के लिए और उसे टाइम लगते हैं कि वो अपने सेंसेस में वापस आए। लवांगची को अब स्ट्रगल करनी पड़ रही थी Wei wuxian की बॉडी के अंदर, और यहाँ पर Wei wuxian ने उसे पकड़ा हुआ था पावरफुल तरीके से। फिर उसने लवांगची की रिस्ट को टाइटली पकड़ लिया और उसके बाद Wei wuxian ने अपने एक हाथ को लवांगची की नेक के पीछे लाया। Wei wuxian यहाँ पर पैशनेटली उसे किस करने लगा और यहाँ पर अपनी बॉडी को लवांगची की बॉडी के साथ रब करने लगा। यहाँ पर उसने पहले लवांगची की चिन को पकड़ा हुआ था अपने हाथों से और उसे किस कर रहा था, और फिर लवांगची एकदम से रुक जाता है, उसे समझ नहीं आता ये क्या हुआ। Wei wuxian ने यहाँ उसकी हॉट बॉडी को अपने अंडर रखा हुआ था, उसे कभी ऐसी सेंसेशन फील नहीं हुई। अनकॉन्शियसली लवांगची भी यहाँ Wei wuxian को किस करने लग जाता है। Wei wuxian बड़े प्यार से सक करता है उसके लोअर लिप को और ना जाने कितनी बाइट उसके लिप्स पे करता है, क्योंकि उसे लग रहा था लवांगची यहाँ पर उसे सिड्यूस करने आया है। Wei wuxian धीरे धीरे लवांगची के माउथ को इन्वेड करता है और अपनी टंग लवांगची के चेहरे पे किस करने लगता है। दोनों एक दूसरे की टंग को किस करते हैं और Wei wuxian यहाँ पर लवांगची के लिप्स को मर्सीलेसली बाइट करता है, उसकी जो लाइन नेक को किस करता है, सक करता है, लिक करता है और उसकी जो लाइन को न जाने कितनी सारी ही किस छोड़ता हुआ जाता है। Wei wuxian लवांगची के जो कंठ होता है यानी कि जो गला होता है वहाँ पर उसका जो एडम्स एप्पल होता है उसे लिक करता है अपनी टंग से। Wei wuxian धीरे से लवांगची की नेक पे बाइट करता है और उसकी वाइट स्किन को जो कि एकदम दूध जैसी धुली थी उसे किस करता है और धीरे से वो लवांगची के कान का जो हिस्सा होता है उसे अपने टंग से लिक करता है और उसके बाद उसे माउथ में डाल के सक करने लगता है। और लवांगची के यहाँ पर कान के जो होल होता है उसे भी अपनी टंग से स्टिमुलेट करने लगता है, लिक करने लगता है और किस करने लगता है, जिसकी वजह से लवांगची के मुंह से मोएनिंग यानी कि सेक्सुअल आवाज़ें निकल रही होती हैं। Wei wuxian यहाँ पे एकदम से खड़ा हो जाता है इस स्टेट में लवांगची को छोड़ के, और लवांगची जो कि अभी भी मोयन कर रहा था, Wei wuxian स्मिक करता है उसकी तरफ देख के। लवांगची Wei wuxian को देख रहा था। Wei wuxian धीरे से कहता है, अब हम सेम हैं। मैंने तुम्हारा रिटर्न कर दिया फेवर। तुमने कल मुझे किस किया था और तब मैं शौक था, अब मैंने तुम्हें मॉर्निंग स्टेट में छोड़ दिया। वैसे तुम्हारे पास से एक अच्छी खुशबू आ रही थी। लवांग जी यहाँ पर उससे आई कांटेक्ट नहीं करना चाहता था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शेमफुल लग रहा था। लवांग जी धीरे से उस स्ट्रेंज मैन की तरफ देखता है जो अभी उसके सामने खड़ा था। वो कहता है सॉरी, कल के लिए वो एक एक्सीडेंट था, मैंने पर्पसली कुछ भी नहीं किया था और I am sorry, but अगर आप लोगों को आपको मेरी वजह से कोई गलती लग रही है, मैं आपसे पूरे दिल से, तहे दिल से माफ़ी मांगना चाहता हूँ। Wei wuxian धीरे से कहता है और नोटी टोन में, मैं जानता हूँ कि तुम एक स्पॉइल लड़के हो और तुम बहुत अच्छे से जानते हो कि कैसे रिच पीपल को देखकर अपनी टांगें खोल लेनी चाहिए। <laughs> तुम्हारी इतनी हिम्मत तो मुझे ट्रिक कर सको और ट्राई कर सको मुझ पे, बट वैसे मैं ये बता दूँ, मुझे तुम पे कोई इंटरेस्ट नहीं। लवांग जी को अपने दिल में पेन होने लगता है कि एक इंसान ये सोचता है कि वो कोई इतना गिरा हुआ इंसान है। तो वो कहता है सॉरी, क्या मतलब है आपका? मैं किसी के लिए अपने पैर नहीं फैलाता या पैर नहीं खोलता। ये एक एक्सीडेंट था। आपने आपने क्या सोचा कि कल जो भी हुआ उसकी वजह से आज आपने मुझे ट्रिक किया, आपने मुझे ये सिली ट्रिक में इन्वॉल्व कर दिया। बाय the way, मैं भी आप में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। आप वो इंसान हैं जिसने मुझे आज किस किया, वो भी फोर्सफुली। मुझे मुझे नफ़रत है कि मैंने आपको शेमलेसली किस किया। आप एक मॉन्स्टर हैं, आप आप परवर्ट हैं, आप शेमलेस हैं। यहाँ पर वो दोनों के दोनों और धीरे से लिफ्ट रुकती है और दोनों एक दूसरे को देखते हैं। लवांग जी गुस्से में कॉन्फ्रेंस रूम की तरफ जाता है, जहाँ पर पिछले दिनों वे ग्रुप ने अपना अपना लंच ऑर्गेनाइज़ किया हुआ था। वहाँ पर वो आराम से जाता है और तभी कोई इन्फॉर्म करता है कि उसने एक को बताता है कि सीईओ के कैबिन में उसका जो उसका जो असाइनमेंट है वो रखा हुआ है कि लवांग जी को हॉल में वो नहीं मिल रहा था और वो कहता है कि आपको सीईओ की परमिशन के बिना वहाँ जाने की इजाज़त नहीं होगी। लवांग जी उसे thank you कहता है, पर अब वो मन में सोच रहा था कि वो सीईओ वे को कैसे कैसे उनका सामना करेगा। यहाँ पर उसे अब उस कैबिन की तरफ जाना था। तभी लवांग जी जैसे ही कैबिन के बाहर जाता है तभी उनकी जो पर्सनल असिस्टेंट होती है वंचिंग, वो इन्फॉर्म करती है कि उसे परमिशन लेनी होगी, उसे सीईओ की परमिशन के बिना उनसे मिलना अलाउड नहीं है। यहाँ पर लवांग जी कहता है प्लीज़ उन्हें इन्फॉर्म कर दो और उन्हें उनसे पूछो कि मेरा असाइनमेंट वहाँ है या नहीं। मैंने उन्हें ऑलरेडी मॉर्निंग में बता दिया था, प्लीज़ मुझे इस दुविधा से बाहर निकालो, मैं लेट हो रहा हूँ अपने कॉलेज के लिए। पी ए वेंचिंग जो होती है वो आराम से सीईओ की कैबिन की तरफ जाती है और वो पूछती है मे आई कम इन सर। Wei wuxian कहता है प्लीज़ वेंचिंग आ जाओ। यहाँ पर वो आती है और पी ए वेंचिंग कहती है सर एक टीनेज बॉय आया है फलानी फलानी यूनिवर्सिटी से जो कि यहाँ पर काम के लिए आया है, वो अपने असाइनमेंट के लिए पूछ रहा है।
और वो यहाँ पर कल भी आया था। वो टीनेज बॉय कह रहा है कि उसका कोई कॉलेज असाइनमेंट रह गया है। Wei wuxian धीरे से कहता है, मैं अभी बिज़ी हूँ, उसे कहो कि वो दो घंटे बाहर बैठ के वेट करे और अब तुम जा सकती हो। पीए वंचिंग अपना सिर हिलाती है और वहाँ से चली जाती है। लवांगजी पूछता है कि क्या मैं अंदर जा सकता हूँ कैबिन के? तभी वंचिंग कहती है, सॉरी सर, आपको वेट करना होगा दो घंटों के लिए। सर अभी बिज़ी हैं, कुछ इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं। लवांगजी को इतना गुस्सा आता है, वो अपनी मुट्ठी को भींच लेता है और उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था एक ऑफिशियल फ़ाइल के लिए। सच में उसे कॉलेज में यहाँ आना पड़ा। वो मन में सोचता है, ये रिच ब्रैट कितना ज़्यादा स्टबन है। I wish मैं उसे इतनी ज़ोर से मुक्का मारता कि उसके दांत तोड़ देता। यहाँ पर Wei wuxian आराम से जो कि एंजॉय कर रहा था कि लवांग जी यहाँ उसकी वजह से सफ़र कर रहा है, because वो उसे एक लेसन सिखाना चाहता था कि आप किसी के सामने भी नोटे नहीं हो सकते। लवांग जी बेचारा दो घंटे तक वहाँ वेट करता है और फिर से वंचिंग के पास पूछने आता है, वो उसकी हेल्प चाहता था। वंचिंग रिप्लाई करती है कि आपको और आधे घंटे के लिए वेट करना होगा। यहाँ लवांगजी को बहुत ही गुस्सा आ रहा था, उसकी क्लास एक तो स्किप हो गई थी और ये गुड फॉर नथिंग Wei wuxian. तभी वंचिंग कहती है, मिस्टर लैन अब आप सीईओ के कैबिन में जा सकते हैं, जाइए और अपने डॉक्यूमेंट्स को ढूंढ लीजिए, ऑल the very best. अब देखते हैं गाइस कि लवांगजी के साथ क्या क्या नाको चने चबवाएगा हमारा Wei wuxian, कितना ज़्यादा उसे टॉर्चर करेगा या फिर हुआंग जी गुस्से में यहाँ से चला जाएगा। देखते हैं अगले आने वाले एपिसोड में। I hope आपको आज का पार्ट अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियोस को लाइक, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड।